दोस्तो बच्चे बड़े शैतान होते हैं और अपने शैतानियों से बड़ू के नाक में दम कर देते हैं लेकिन अब जी शैतान बच्ची के लिप आप देखने जा रहे हैं उससे देखकर आपको हसी भी आएगी और डर भी लगेगा जिसमें यह अंकल जी हर कमरे के लाइट बंद करके कोरीडोट से जा रहे थे तब ह्याए उनका बेटा उन्हें डराने के लिए एक कमरे से दूसरी कमरे में जाने लगता है और महाशे को लगता है कि पीछे कोई है और वो पीछे आकर दोनों कमरे चेक करते हैं लेकिन उन्हें माँ कुछ भी नहीं दिखता फिर जब वो वापस जाते हैं तो बच्चा फिर से एक कमरे से दूसरी कमरे में जाता है और इस बर माशे को यकीन हो जाता है कि पीछे कोई भूत जैसी चीज है और जब वो गबराट में माशे निकलने की कोशिश करते हैं तो बच्चा भूत की अवाज चिलाते हुए उनके पीछे दोडने लगता है और माशे डड़ से चिलाते हुए भाग जाते हैं सच में यार हम तो बच्पन में अपने दोस्त का बैक चुपागर खुद को शैतानियों का देवता मानते थे लेकिन आजगल के बच्चे तो उन शैतानियों के देवता के भी बाप हैं